तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आपका क्लास टेंथ बिहार बोर्ड का फर्स्ट चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि राष्ट्रवाद होता क्या है। तो राष्ट्रवाद का मतलब आपको सिंपल समझना होगा। ये जो राष्ट्रवाद है इसका मतलब होता क्या है? राष्ट्रवाद का मतलब होता है एक ऐसी विचारधारा जिसमें राष्ट्र के व्यक्ति अपने देश के बारे में सोचते हैं और अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम के बारे में व्यवहारिक बात करते हैं। तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे कि आखिर यूरोप में राष्ट्रवाद कैसे आया और कैसे शुरुआत हुआ और वहाँ से चलकर हमारे भारत और दुनिया के कोने-कोने में यह भावना कैसे पहुँची। राष्ट्रवाद आधुनिक विश्व की राजनैतिक जागृति का प्रतिफल है। तो कहने का मतलब है कि राष्ट्रवाद जो है एक आधुनिक यानी कि जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसके जो पॉलिटिकल मुद्दे होते हैं उसी का एक फल है, यानी राजनीतिक जो लोग हैं उन्हीं का यह निष्कर्ष निकाला गया है राष्ट्रवाद। ये एक ऐसी भावना है जो किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक या सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों में एकता के वाहक बनती है। तो कहने का मतलब है कि यह क्या है दोस्तों, तो यह जहाँ पर आप रहते हैं, चाहे आप किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में रहते हो या सांस्कृतिक क्षेत्र हो, चाहे वह सामाजिक परिवेश में हो, वहाँ के लोगों को एकता को बनाए रखने में ये मदद करती है। कौन? राष्ट्रवाद। जैसे आप हमारे भारत को देख लो, हमारा भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है जहाँ पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और न जाने कितने धर्म के लोग रहते हैं, फिर भी यहाँ पर क्या है, आपस में एकता बनी हुई है। क्यों बनी हुई है दोस्तों? तो इसका मतलब है कि हमें अपने भारत देश से क्या है, प्रेम है। चाहे हम किसी भी रंग जाति के क्यों ना हो, परंतु हम एक हैं और वो क्या है, इंडियन है। ठीक है। राष्ट्रवाद की भावना का बीजारोपण यूरोप में यूरोप में पुनर्जागरण के काल से ही हो चुका था। ये पुनर्जागरण क्या हुआ, देखिए ऐसे आपने सुना होगा राजा राम मोहन राय के बारे में, जिसको बोला जाता है पुनर्जागरण का पिता बोला जाता है। तो पुनर्जागरण का मतलब क्या होता है, मतलब कहने का मतलब जैसे आप रह रहे हो वैसे ना रहकर अपने आप में थोड़ा सा बदलाव लाते हो, वो आपके देश के लिए होते हैं, आपके समाज के लिए होते हैं, आपके राज्य के लिए होते हैं, जिसमें आपका जो मानसिकता है वो अपने देश के प्रति, अपने समाज के प्रति और अपने राज्य के प्रति नज़रिए क्या हो जाती है, बिल्कुल बदल जाती है। तो यही राष्ट्रवाद की भावना का बीजारोपण यूरोप में पुनर्जागरण काल से ही हो चुका था। ये यूरोप की बात है। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति से यह उन्नत रूप से प्रकट हुई और सत्रह सौ नवासी में जब पहली बार फ्रांस में क्रांति हुई तो यह जो बीज है एक फल की तरह, मतलब एक पौधे की तरह बनकर तैयार हो गया। उन्नीसवीं शताब्दी में तो यह उन्नत एवं आक्रामक रूप में सामने आई और जब यही जो क्रांति है, राष्ट्रवाद की जो भावना है, ये धीरे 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 इतनी बढ़ गई कि यह उन्नीसवीं शताब्दी में प्रकट हुई, जो काफ़ी भयावह रूप था।
इसके कारण भी यथेष्ट थे और परिणाम भी युगांतकारी रहे। और ये भी सबसे बड़ा मुद्दा यह निकला कि यह जो कारण था और यह जो परिणाम था, ये छोटे समय के लिए नहीं बल्कि एक लंबे समय तक रहा, तब तक जब तक कि कोई भी देश इस जो वो अपने निरंकुश शासक से ग्रसित थे, जो अपने राजा से परेशान थे, है ना, उनसे उनको निकलने का एक अवसर मिला। तो हम लोग यहाँ पर ये भी बात करेंगे कौन से राजा कैसे थे, उन्होंने कैसे अपने देश को निचोड़ा, फिर उसके देशवासियों ने उनको निचोड़ा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें पढ़ेंगे और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। यहाँ पर कुछ कुछ ऐसे ऐसे एम्परर्स आते हैं, शासक आते हैं, जिनके बारे में पढ़ना बहुत जरूरी है, जिसमें फेमस है नेपोलियन, आप नाम सुने होंगे, नेपोलियन बोनापार्ट ऐसे करके। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। ओके, ठीक है। तो यूरोप में राष्ट्रीयता की भावना के विकास में फ्रांस की राज क्रांति तत्पश्चात नेपोलियन के आक्रमणों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। देखिए, यूरोप में जो राष्ट्रवाद की जो भावना है उसके विकास में फ्रांस की राज क्रांति तत्पश्चात नेपोलियन के आक्रमण ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। जब नेपोलियन ने आक्रमण किया तो उसके द्वारा जो विचारधारा फैलाए गए वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा फ्रांस की राज क्रांति के रूप में। मतलब फ्रांस में जो क्रांति फैली, वो फ्रांस में जो क्रांति फैली उसका मेन जड़ कौन था? तो नेपोलियन था। फ्रांसीसी क्रांति ने राजनीति को अभिजात वर्गीय परिवेश से बाहर कर उसे अखबारों, सड़कों और सर्वसाधारण की वस्तु बना दिया। यूरोप के कई राज्यों में नेपोलियन के अभियानों द्वारा नवयुग का संदेश पहुंचा। तो ठीक है, तो फ्रांसीसी क्रांति ने क्या किया, जितने भी अभिजात वर्ग के थे, मतलब जो अलग जात के लोग थे, ठीक ना, उनको एक सर्वसाधारण बना दिया। तो कहने का मतलब जो ऊंचे तबजे तबके के लोग थे उनको भी एक ऐसे जगह पर लाया खड़ा कर दिया जहाँ पर अब वो किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ आपको पता होगा कि हमारे यहाँ जो बटे हुए थे वो चार भागों में बटे हुए थे। एक थे जाति थे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और कौन थे, शूद्र। ठीक है, तो ये जो ब्राह्मण क्षत्रिय थे ये अभिजात वर्ग के रूप में आते हैं। ठीक है, तो उसी प्रकार हमारे यहाँ का बात हो रहा है। और जो वैश्य शूद्र होते हैं वो थोड़े से तब नीचे तबके के होते हैं। और शूद्र की हालत तो बिल्कुल ख़राब थी आज से कई हज़ार साल पहले। तो जय हज़ार साल तो मैं गलत बोल रहा हूँ, मतलब अभी कुछ ही साल पहले, मतलब आज़ादी के जस्ट पहले की बात है। ठीक है, अभी भी स्थिति ख़राब ही है कहीं कहीं, अगर आप देखोगे गाँव में तो देखोगे तो स्थिति आज भी ख़राब है। ठीक है, तो ये अभी भी यानी कि कह सकते हैं कि अभी भी लोग एजुकेट नहीं हुए हैं और ये स्थिति गंभीर है। कई जगह आप देखते होंगे इसका हर्जाना भुगतना पड़ता है इन लोगों को, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि अपने आप को समझने की कोशिश करना है, ठीक है, समझाने की कोशिश करना है और बदलाव लाना बहुत ही क्या है, ज़रूरी है। उसी प्रकार जो यूरोप में है, तो यूरोप की बात कर रहे हैं तो जो यूरोप में बात हो रहा है किसके बारे में, अभिजात वर्ग के बारे में, ठीक है, जो सर्वसाधारण बना दिया, मतलब ये सब बराबर हो गए। इसका मेन कौन थे, जो मेन इसका इम्पोर्टेंस थे, उन्होंने जो दिया इस चीज़ को, वो कौन थे, नेपोलियन थे, ठीक है। नेपोलियन ने जर्मनी और इटली के राज्यों को भौगोलिक नाम की परिधि से बाहर कर उसे वास्तविक एवं राजनीतिक रूपरेखा प्रदान की, इस जिससे इटली और जर्मनी के एकीकरण का मार्ग प्रशस्त हुआ। वैसे जो नेपोलियन था उन्होंने जर्मनी और इटली के जो भौगोलिक नाम के परिधि से बाहर थे, मतलब जो उनके बीच में जो खटास पैदा हुई थी, किसके बारे में, जर्मनी और किसके में, इटली में, ठीक है। आप अगर नाइन्थ क्लास पढ़े होगे तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि ये क्या समस्या थी। और जर्मनी और इटली में ये दोनों के एकीकरण में मार्ग प्रशस्त करने वाले कौन थे मेन रूप से, तो वो थे नेपोलियन। ये क्वेश्चन भी है कि जर्मनी और इटली के एकीकरण में भूमिका बताना है, ठीक है, किनका था, तो ये हम लोग को आगे मिलेगा। अच्छा, दूसरी तरफ नेपोलियन की नीतियों के कारण फ्रांसीसी प्रभुत्व और आधिपत्य के विरुद्ध यूरोप में देशभक्तिपूर्ण विक्षोभ भी जगा, है ना। तो नेपोलियन ने जो रणनीति अपनाया उससे क्या हुआ कि फ्रांसीसी प्रभुत्व, तो कहने का मतलब है कि फ्रांसीसी प्रभुत्व का मतलब हो गया कि जो सिचुएशन चल रहा था फ्रांस में, उससे नेपोलियन ने क्या किया, उस उन लोगों को बाहर निकाला और उसे यह बात बतलाई कि तुम इस देश के हो और तुम्हारे, तुम्हारा कुछ कर्तव्य है अपने देश के प्रति कुछ करने का। तो नेपोलियन के पतन के बाद यूरोप की विजय शक्तियाँ ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 1815 में क्या हुई, एकत्र हुई। अब क्या हुआ, यहाँ से क्या हुआ कि नेपोलियन का पतन हो गया और जो यूरोप थे, यूरोप की विजय शक्तियाँ ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 1815 में क्या हुई, एकत्र हुई। तो यहाँ से क्या हुआ कि एक और एक नया जो तैयार हुआ बनकर एक देश जिसका नाम था ऑस्ट्रिया, जो 1815 में वियना सम्मेलन में इसके बारे में पता चलती है, किसके बारे में, ऑस्ट्रिया के बारे में, ठीक है। ये अपने फर्स्ट वर्ल्ड वार जब आपने पढ़ा होगा कि उसके बारे में कैसे डिस्कशन होता है, इटली, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, इसकी राजधानी हंगरी होती है और वियना में सम्मेलन होता है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो वहाँ जो है इतने सारे चीज़ों के बारे में जो समावेशन हो रहा है, अगर सिंपल शब्दों में यह बोला जाए तो नेपोलियन जब हार गया, उसके बाद भी यूरोप की विजय गाथा रुकी नहीं, वो जाकर ऑस्ट्रिया में एकत्रित हो गए, जिसका उद्देश्य यूरोप में पुनः उसी व्यवस्था को स्थापित करना था जिसे नेपोलियन के युद्धों और विजयों ने अस्त व्यस्त कर दिया था। तो कहने का मतलब था कि ये तो दिमाग में चल रहा था लोगों का कि हाँ चलो अब यहाँ से राष्ट्रवाद की जो लहर वो दौड़ेगी, लेकिन हुआ क्या कि नेपोलियन जब हार गया तो फिर से उसके बाद जब वो अस्त व्यस्त हो गया तो जैसे स्थिति पहले थी उसे फिर से बरकरार रखने की प्रयास की गई। ये आपको पिक्चर में दिख रहा होगा ना, Europe after the Congress of Vienna 1815 है ना, मतलब 1815 में जब वियना हुआ उसके बाद भी इसे देखिए सब अलग अलग ये आपको रूप में दिखेंगे। और यहाँ पर फ्रांस है, पर्सिया है, रशियन एम्पायर है, पोलैंड है, ठीक है, तो स्विट्ज़रलैंड है, ऑस्ट्रियन एम्पायर है, तो ग्रेट ब्रिटेन है, डेनमार्क है, स्वीडन है, ये सब के सब जो है अभी भी क्या है एक ऐसे क्षेत्र में बटे हुए थे जहाँ पर इन सब की भावना अभी भी मौजूद नहीं थी, राष्ट्रवाद की भावना। लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे कैसे इसका क्या हुआ, विस्तार हुआ। तो पर इसमें भाग लेने वाले राजनयिक इस बात को देख सकने में असमर्थ रहे कि जनतंत्र और राष्ट्रवाद की नई शक्तियाँ राजनीति को निर्धारित करने वाले नए तत्व के रूप में उभर रही थी। मतलब कहने का मतलब है कि जो पहले स्थिति थी बिना राष्ट्रवाद के जो देश चल रहा था, यानी लोगों को किसी चीज़ की भनक नहीं थी कि देश कैसे होता है, कैसे चलता है, और लेकिन अब जो है एक तो समझ में आ गया था कि एक नई क्रांति दौड़ पड़ी थी। नेपोलियन ने जो जागृति फैला दी थी यूरोपियन लोगों में, वो अब सामने उभर कर आ रहे थे। ठीक है, सन 1815 ईस्वी के वियना सम्मेलन की मेजबानी ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख ने किया। जो वियना में एक सम्मेलन हो रहा था, ठीक है, तो वहाँ पर जो ऑस्ट्रिया के चांसलर, जैसे हमारे यहाँ होता है ना प्रधानमंत्री होते हैं मेन, कहीं पे राष्ट्रपति होते हैं, उसी प्रकार वियना में सॉरी हाँ सॉरी वियना सम्मेलन में जो ऑस्ट्रिया का मेजबानी करे थे उसको चांसलर बोलते हैं, नाम था मेटरनिख, जो घोर प्रतिक्रियावादी था। इस सम्मेलन में ब्रिटेन, रूस, प्रशा और ऑस्ट्रिया जैसे यूरोपीय शक्तियों ने मिलकर ऐसी व्यवस्था की जिसका मुख्य उद्देश्य यूरोप में उस शांति संतुलन को स्थापित करना था जिसे नेपोलियन के युद्धों ने समाप्त कर दिया था। कहने का मतलब है कि इन लोगों का अभी भी यही मत था कि किसी भी तरह से क्या करना है, उस चीज़ को बरकरार रखना है जो नेपोलियन ने क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। गणतंत्र एवं प्रजातंत्र जो फ्रांस की क्रांति की देन थी, ठीक है, फ्रांस में जो क्रांति हुई थी गणतंत्र एवं प्रजातंत्र मतलब लोगों का शासन, उसका विरोध करना और पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना करना मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य था ना। यानी कि जो चांसलर था मेटरनिख, उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि ये जो व्यवस्था है प्रजातंत्र गणतंत्र, यानी लोगों के द्वारा चुने गए शासक अब नहीं आएंगे, मतलब वो पहले की व्यवस्था फिर से लाना चाहता था।
अतः वियना सम्मेलन के माध्यम से यूरोप में नेपोलियन युग का अंत और मेटरनिख युग की शुरुआत हुई। ये तो आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि मेटरनिख युग कैसे प्रारंभ हुआ, तो आप ये सिंपल सा अपना आंसर लिखोगे कि नेपोलियन का जब अंत हुआ, ठीक है, उसके बाद वियना सम्मेलन के दौरान मेटरनिख ने क्या किया, आप बहुत सारे देशों को अपने मिला लिया और उसका एक ही मकसद था कि पहले की जो व्यवस्था थी उसे फिर से क्या किया जाए, पुनर्स्थापित की जाए। इटली पर अपना प्रभाव स्थापित रखने के लिए मेटरनिख ने उसे कई राज्यों में विभाजित कर दिया। उसके बाद क्या हुआ कि इटली पर चाहता था कि यह अगर एक रूप में रूप में रहेगा तो इस पर शासन करना क्या होगा, पॉसिबल नहीं होगा। तो उसने क्या किया, इटली को कई राज्यों में बांट दिया। सिसिली और नेपल्स के प्रदेश बुर्बो वंश के सम्राट फर्डिनेंड को दे दिया गया, ठीक है। जो इटली का दो हिस्सा था, सिसिली और नेपल्स, एक उसके दिया गया, बुर्बो वंश के सम्राट फर्डिनेंड को दे दिया गया, और रोम और उसके आसपास के राज्य पोप को सौंप दिए गए, ठीक है। रोम इटली की राजधानी है जो, और लोम्बार्डी एवं वेनेसिया पर ऑस्ट्रिया की प्रभुत्ता कायम हुई, ठीक है। और लोम्बार्डी और वेनेसिया पर किसका अधिकार हुआ, ऑस्ट्रिया की। तो आप समझ सकते हैं मेटरनिख ने क्या किया, मतलब एक देश को कई राज्यों में बांटने के बाद उसे क्या किया, कर दिया गया, कई शासकों को दे दिया गया, ताकि ये सोच भी ना पाए कि कैसे अपने आप को क्या करना है, यूनाइट करना है। सोचिए कितना बड़ा यह गेम खेल दिया। उसके बाद लोम्बार्डी, वेनेसिया पर ऑस्ट्रिया की प्रभुत्ता कायम हुई। परमा, मोडेना और टकराने के प्रांत हैब्सबर्ग राजवंश को दे दिया गया। जिनेवा और सार्डिनिया पीडमाउंट के राज्य में सम्मिलित कर दिया गया। तो आप सोचिए इटली को क्या कर दिया, मतलब केक की तरह या पिज्जा की तरह क्या कर दिया, बांट दिया और बांट के लोगों में बांट दिया उसको, है ना। तो सोचिए कितना यह निर्दयी होगा कि मतलब निर्दयी क्या बोले, मतलब कह सकते हो कि एक राजा का जो काम है वो किया, और शायद यह नहीं चाहता था कि राष्ट्रवाद की भावना लोगों में पनपे। जर्मनी में उनचालीस रियासतों का संघ कायम रहा, जिस पर अप्रत्यक्ष रूप से ऑस्ट्रिया का अधिकार स्थापित किया गया। हर समय प्रयास किया गया कि उसमें राष्ट्रीयता की भावना नहीं जगे। मेटरनिख ने फ्रांस में भी पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना की। इस तरह वियना सम्मेलन प्रतिक्रियावादी शक्तियों की विजय थी, लेकिन यह व्यवस्था अस्थायी साबित नहीं हुई और जल्द ही यूरोप में राष्ट्रीयता भावना का प्रसार हुआ, जिससे यूरोप के लगभग सभी देश प्रभावित हुए। मतलब मेटरनिख जो चाहा वो तो किया, वियना सम्मेलन में जो उसने प्लान किया वो उस पर अमल भी करना शुरू किया, लेकिन यह ज़्यादा दिन तक टिका नहीं, क्योंकि लोगों में एक राष्ट्रवाद की राष्ट्रवाद की जो बीज बोई गई थी, शायद वह कहीं ना कहीं से उभरने का यानी कि उगने का प्रयास कर रही थी, जो एक न एक दिन दिखलाए पड़ेगा, और शायद ऐसा हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। इटली के साथ उसने तो ऐसा किया ही, उसने जर्मनी और किसके साथ, फ्रांस के साथ भी यही काम किया। मतलब वो चाहता था कि जो पहले व्यवस्था थी, किसके पहले, नेपोलियन के आने के पहले, वो फिर से नेपोलियन के जाने के बाद फिर से क्या हो जाए, बरकरार हो जाए।